नमस्कार साथियों, ये बीएड का लेसन प्लान संख्या तीन है। इससे पहले का वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो हमारे प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। ये उन शिक्षक अभ्यर्थियों के लिए है जिनका फिजिक्स ऑनर्स है। तो चलिए देखते हैं वीडियो को। तो पाठ्य योजना पाठ्य योजना क्रमांक में आपका जितना नंबर पाठ्य योजना है उसे लिखेंगे। जैसे ये तीसरा नंबर पाठ्य योजना है तो तीन लिखे हैं। यहाँ विद्यालय का नाम लिखेंगे जिस विद्यालय में आप पढ़ाने जाते हैं, पढ़ाने गए हैं अभी। विषय लिखेंगे यहाँ, जैसे साइंस है तो साइंस लिखेंगे, विज्ञान, और उप विषय फिजिक्स का बना रहे हैं हम लोग तो फिजिक्स लिखेंगे। कक्षा में लिखेंगे जिस कक्षा को, किस, जिस कक्षा में आप पढ़ाए हैं उस कक्षा का लिखेंगे। चक्र लिखेंगे यानी पीरियड, जिस पीरियड में पढ़ाए हैं। अवधि पैंतीस से चालीस मिनट के बीच लिखेंगे, तो मैंने छत्तीस मिनट लिख दिया है। प्रकरण में टॉपिक में गोलीय दर्पण पढ़ाए हैं अगर तो गोलीय दर्पण लिखेंगे। टॉपिक गोलीय दर्पण है तो गोलीय दर्पण लिखे हैं हम। सामान्य उद्देश्य में लिखेंगे पहला छात्रों छात्रों में विज्ञान विषय के प्रति रुचि जागृत जागृत करना या उत्पन्न करना। दूसरा है छात्रों में क्रमबद्धता की आदत का विकास करना। तीसरा है छात्रों को स्वावलंबन तथा आत्मनिर्भरता का विकास करना। चौथा है कार्य करने सीखने, कार्य करके सीखने तथा सूक्ष्म निर्णय की क्षमता उत्पन्न करना। विशिष्ट उद्देश्य में लिखेंगे, विशिष्ट उद्देश्य में लिखेंगे पहला छात्रों को गोलीय दर्पण से अवगत कराना। दूसरा छात्रों को गोलीय दर्पण के प्रकार के बारे में बताना। तीसरा छात्रों को गोलीय दर्पण से प्रतिबिंब बनने के नियम को बताना। शिक्षण सहायक सामग्री में लिखेंगे rolling ball, rolling board, chalk, duster, chart, pointer इत्यादि। पूर्व ज्ञान में आप लिखेंगे छात्रों को विज्ञान की सामान्य जानकारी है, छात्रों को विज्ञान की सामान्य जानकारी है, पूर्व ज्ञान में लिखेंगे। उसके बाद दूसरा पेज में प्रस्तावना आता है। प्रस्तावना, तो प्रस्तावना में लिखेंगे छात्र अध्यापक क्रिया में और छात्र अनुक्रिया में। तो पहला लिखेंगे, पहला प्रकाश की किरण का किसी सतह से टकराकर वापस लौटने की घटना को क्या कहा, क्या कहते हैं? तो छात्र बताएंगे परावर्तन। दूसरा, परावर्तन की घटना किस प्रकार के पृष्ठों से होती है? तो चिकनी पृष्ठ या सतह से होती है, चिकनी पृष्ठ या चिकनी सतह से होती है। तीसरा है कुछ चिकनी पृष्ठ पृष्ठों के नाम बताएं। तो समतल दर्पण, स्टील, ये चिकने सतह के नाम बच्चे बताते हैं। चौथा, दर्पण, दर्पणों के कुछ प्रकार बताओ, तो समतल दर्पण, गोलीय दर्पण। पांचवा, गोलीय दर्पण क्या है आपने पूछा तो बच्चों ने जवाब दिया समस्यात्मक प्रश्न। बच्चे के लिए ये समस्यात्मक प्रश्न था, इसका जवाब बच्चे नहीं दिए। उसके बाद नेक्स्ट पेज में उद्देश्य कथन में लिखेंगे आप, इसी पेज में उद्देश्य कथन है तो उद्देश्य कथन में छात्रों आज हम गोलीय दर्पण का विस्तृत अध्ययन करेंगे। अब है नेक्स्ट पेज, तो नेक्स्ट पेज में लिखेंगे प्रस्तुतिकरण प्रक्रिया, पाठ्य वस्तु और अध्यापक क्रियाएं यहाँ हैं और छात्र क्रियाएं, तकनीकी एवं साधन और श्यामपट्ट सारांश। तो गोलीय दर्पण ऐसा दर्पण जिसका परावर्तक पृष्ठ गोलीय होता है, गोलीय दर्पण कहलाता है। गोलीय दर्पण का परावर्तक पृष्ठ अंदर या बाहर की ओर वक्र वक्रीय होता है, ये लिखेंगे। और छात्र क्रिया में लिखेंगे छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे। तकनीकी व्याख्यान में लिखेंगे, तकनीकी व्याख्यान में गोलीय दर्पण है जो उसका चित्र बना देंगे, गोलीय दर्पण का चित्र आप बना देंगे। उसके बाद आता है गोलीय दर्पण के प्रकार। टॉपिक में लिखेंगे कंटेंट में पाठ्य वस्तु में गोलीय दर्पण के प्रकार। गोलीय दर्पण को दो भागों में बांटा गया है, पहला अवतल दर्पण, दूसरा उत्तल दर्पण। छात्र ध्यान से सुनेंगे। स्पष्टीकरण विधि, विधि में लिखेंगे, छात्र अनुक्रिया में लिखेंगे, छात्र ध्यान से सुनेंगे और ये स्पष्टीकरण विधि, विधि में लिखेंगे स्पष्टीकरण विधि और ये चित्र आप बना देंगे। श्यामपट्ट सारांश में ये चित्र बना देंगे। अवतल दर्पण उसके बाद टॉपिक डालेंगे और लिखेंगे ऐसा गोलीय दर्पण जिसका परावर्तक पृष्ठ अंदर की ओर वक्रीय होता है, ऐसे दर्पण अवतल दर्पण कहते हैं, ऐसे दर्पण को अवतल दर्पण कहते हैं। इसमें लिखेंगे छात्र समझ सकेंगे, यहाँ लिखेंगे। उसके बाद यहाँ लिखेंगे फिर से उत्तल दर्पण ऐसा गोलीय दर्पण जिसका परावर्तक पृष्ठ बाहर की ओर वक्रीय होता है। स्पष्टीकरण विधि, विधि में लिखेंगे स्पष्टीकरण विधि, यहाँ लिखेंगे स्पष्टीकरण विधि, यहाँ नहीं स्पष्टीकरण विधि और ये चित्र बना देंगे। ऐसी गोलीय दर्पण में निम्न पद होते हैं ध्रुव, वक्रता केंद्र, वक्रता त्रिज्या, मुख्य अक्ष, फोकस तथा फोकस दूरी और द्वारक।
उसके बाद नेक्स्ट पेज में लिखेंगे प्रस्तुतिकरण प्रक्रिया में वक्रता केंद्र किसे कहते हैं, पाठ्यवस्तु वक्रता केंद्र किसे कहते हैं। तो दर्पण जिस खोखले गोले का बना होता है उसके केंद्र को ही वक्रता केंद्र कहते हैं, इसे सी से सूचित किया जाता है। छात्र क्रिया में लिखेंगे समस्यात्मक प्रश्न और तकनीकी विधि में लिखेंगे स्पष्टीकरण विधि। श्यामपट्ट सारांश देंगे वक्रता केंद्र। प्रधान अक्ष किसे कहते हैं? तो गोलीय दर्पण की वक्रता केंद्र और ध्रुव से होकर जाने वाली रेखा को प्रधान अक्ष कहते हैं। इसे एक्स या एक्स डैश से सूचित किया जाता है। नेक्स्ट है कि फोकस दूरी किसे कहते हैं? तो गोलीय दर्पण की फोकस और ध्रुव के बीच की दूरी को फोकस दूरी कहते हैं। और ये चित्र जो है आप बना लेंगे। उसके बाद यहाँ लिखेंगे मौन। छात्र जो है, छात्र क्रिया क्या है, छात्र इसमें इस प्रश्न को पूछने के बाद मौन रहा तो यहाँ मौन लिखेंगे। उसके बाद आता है पुनरावृत्ति प्रश्न। तो पुनरावृत्ति प्रश्न में आप लिखेंगे पहला, परावर्तन किसे कहते हैं, परावर्तन किसे कहते हैं। दूसरा, गोलीय दर्पण कितने प्रकार के होते हैं। तीसरा, वक्र, वक्रता केंद्र क्या है, वक्रता केंद्र क्या है। चौथा, फोकस क्या है। पांचवा लिखेंगे प्रधान अक्ष क्या है, प्रधान अक्ष क्या है। मूल्यांकन में लिखेंगे पहला क्वेश्चन, गोलीय दर्पण किसे कहते हैं, गोलीय दर्पण किसे कहते हैं। और दूसरा, वक्रता केंद्र किसे कहते हैं, वक्रता केंद्र किसे कहते हैं। उसके बाद गृह कार्य आता है, तो गृह कार्य में आप देंगे उत्तल दर्पण किसे कहते हैं पूछेंगे, और दूसरा अवतल दर्पण किसे कहते हैं, इस बात को लिखेंगे।